नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे Luv Ranjan की अपकमिंग हिंदी फिल्म तू Jhoothi Main Makkaar का ट्रेलर का, जो कल ही रिलीज हो चुका है। और आप जानते हो कि ये shraddhakapoor और ranbirkapoor की अपकमिंग मूवी है। तो कैसा रहा इसका ट्रेलर, डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए, Luv Ranjan की फिल्म जो होती है, मतलब सोनू की टीटू की स्वीटी या फिर मान लीजिए प्यार का पंचनामा का वन एंड टू, तो जितनी भी फिल्म्स होती है वो काफ़ी अनोखे और काफ़ी अलग होते हैं। और लव रिलेशंस का मतलब मॉडर्न डे एक्सप्लेनेशन क्या होता है, तो उस हिसाब से वो फिल्में बनाती है जो काफ़ी इंटरेस्टिंग साबित होती है। लेकिन क्या ये ट्रेलर देखने के बाद वो इंप्रेशन क्रिएट होती है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहना चाहूँगा कि shraddhakapoor and after a very long time and along with ranbirkapoor, they look very refreshing. Film जो है वो होली की बैकड्रॉप में रिलीज़ करेगी, उस टाइम पे रिलीज़ करेगी, तो फिल्म की सारी जो मतलब स्टाइलाइज्ड जो मतलब आपका जो ये बनाया गया है, जो प्रोडक्शन बनाया गया है, तो काफ़ी स्टाइलाइज्ड है। दोनों को काफ़ी मतलब आप बोल सकते हो काफ़ी हैंडसम लग रहे हैं देखने में। ranbirkapoor, shraddhakapoor is looking very gorgeous. तो दोनों में आपस में जेलिंग वगैरह वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। But in terms of the story telling, in terms of the कहानी, वो मुझे थोड़ा लग रहा है कि इसमें कुछ नयापन मुझे नहीं दिखा। फर्स्ट ऑफ ऑल एक लड़का जो शरारती है, जो झूठ बोलता है बात बात में for the sake of relationship और the sake of getting attraction from the girls, और लड़की जो है वो लड़की लोगों का मतलब लड़कों का दिल तोड़ती है। Basically this two type of characters are there. अब उसके बीच में क्या, उन दोनों के बीच में क्या हो रहा है और फाइनली लड़की जो है वो छोड़ के जा रही है, तो लड़का जो है कैसे उस पर रिएक्ट कर रही है, इसके ऊपर कहानी है। तो तीन मिनट का ट्रेलर है और ट्रेलर में बहुत सारे गिव अवे है, बहुत कुछ चीज़ें जो है वो बता दी गई है, तो ऐसा ही होने वाला है। तो कहानी का लगभग एक पूरा एक आप बोल सकते हो कि हिंट्स जो है वो ऑलरेडी ट्रेलर के अंदर में दिया हुआ है। Otherwise the location, the shoots, the choreographies, these are looks very good. But overall वो इंप्रेशन ना कि ट्रेलर देखने के बाद वाओ क्या ट्रेलर था, वो वाला चीज़ यहाँ पे मिसिंग है। Again I am saying that both of them are looking very good together. उन दोनों में प्यार ये वगैरह जो है for the new age people, उन लोगों को ये अच्छा लगेगा देखने में, ये काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहे हैं। लेकिन जो मैंने फिर आ, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इसमें जो रिलेशनशिप के ऊपर मान लीजिए बहुत ज़्यादा कुछ मान मान लीजिए खूब इमोशनल डायलॉग्स हो गए या फिर कुछ इमोशनल परफॉर्मेंस हो गई, and the both side of the story जो टोटली इस ट्रेलर के अंदर में मिसिंग है। यहाँ पे सिर्फ ranbirkapoor का जो वर्जन है वही ट्रेलर के अंदर में दिखाया गया। अगर मेकर्स या प्रोडक्शन से कोई भी अगर ये सुन रहा है, अगर ये मैसेज मेकर्स तक पहुंचना काफ़ी जरूरी है। We didn't heard the story of the shraddhakapoor side, उनका साइड का स्टोरी क्या है वो हमें पता नहीं है। यहाँ पे सारा नरेशन जो है वो ranbirkapoor कर रहे हैं, तो वो वाला चीज़ जो है मुझे मुझे लगता है कि वो होना चाहिए था, क्योंकि तीन मिनट का ट्रेलर तो शायद डेढ़ डेढ़ मिनट या एक एक मिनट का स्लॉट हो सकता था, जहाँ पे shraddhakapoor का पर्सपेक्टिव भी आना चाहिए था कहानी में। ऐसा तो होगा नहीं कि shraddhakapoor को आप यहाँ पे नेगेटिव दिखाओगे, ऐसा तो नहीं होगा। She is also playing a role for the protagonist. तो उस हिसाब से ट्रेलर को डिजाइन करना चाहिए था, जो मेरे हिसाब से यहाँ पे मिसिंग है। तो दोस्तों मेरे लिए एवरेज सा ट्रेलर लगा Luv Ranjan की फिल्म के हिसाब से। मेरा एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई था लेकिन उतना तो खरा उतर नहीं रहा है। तो जो भी है आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइएगा, और मेरा वीडियो से कुछ भी अगर आप सहमत हो तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।